हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मतलब जिन लोगों ने L I C double A O का जो प्रीलिम्स का जो एग्ज़ाम दिया था, ठीक है, हाँ, उन लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चलो ठीक है, अभी तो रिज़ल्ट आया नहीं है, लेकिन आ, इसका रिज़ल्ट बहुत ही जल्द किसी भी क्षण में दे सकता है, ठीक है। तो आपका अटेम्प्ट जो भी रहा हो, आपको ये नहीं सोचना है कि पता नहीं मेरा होगा या नहीं होगा, ठीक है। मान लेते हैं, मान लेते हैं अगर आपको लग रहा है नहीं भी होगा, उस समय रिजल्ट आ भी जाता है ना, तो फिर से एफ सी आई के जैसे ना आपके पास एकदम टाइम नहीं रहेगा मेंस के प्रिपरेशन का, है ना। और इसमें ना ऐसा नहीं है कि हाँ आप करंट अफेयर्स पढ़ते आ रहे हैं तो आपका बल्ले बल्ले है। इसमें ऐड जैसे डिस्क्रिप्टिव हो जा रहा है, ठीक है, पच्चीस मार्क्स का, उसके साथ ही साथ आपको इंश्योरेंस भी पढ़ना है, ठीक है, इंश्योरेंस सेक्टर का। तो यहाँ पर कम से कम बेसिक नॉलेज इसका ज़रूर आपके पास होना चाहिए, है ना। जो प्रीलिम्स वाला था वो तो क्वालिफाइंग था, लेकिन इसमें आपको अच्छा स्कोर भी करना पड़ेगा। तो आपको पता है ना कि सीट कितना है और उसी के अकॉर्डिंग कितना फॉर्म फिल हुआ है, उसी के अकॉर्डिंग कितना रिजल्ट आएगा। तो ये चीज़ हमेशा आप लोगों को एकदम ध्यान में रखना ही रखना है। और जैसा ये बताया जा रहा है ना कि अठारह तारीख को, है ना, अठारह को इसका मेंस है, है ना, अठारह मार्च को। तो अठारह मार्च को है, तो आज तो वैसे भी अब कितना मुश्किल से मुश्किल समझ लीजिए एक सप्ताह आपके पास एकदम पूरा बचा हुआ है, ठीक है। एक सप्ताह बचा हुआ है तो कम से कम ऐसा नहीं है कि हाँ ये रिजल्ट कब देगा नहीं देगा, आप किसी भी समय दे सकता है, इसमें कहीं कोई आ, दो मत वाला बात ही नहीं है एकदम, है ना। अठारह मार्च को मान लीजिए एक ही सप्ताह एकदम कभी भी आ सकता है। इसलिए आप अपना जो तैयारी है ना एकदम ताबड़तोड़ करके क्या क्या करना है आपको, जीए खूब एकदम रिवाइज करते चलिए एकदम। इंश्योरेंस नहीं पढ़े अभी तक एकदम ना, तो पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि इसका फ़ायदा आपको एकदम मिलेगा ही मिलेगा, है ना। और साथ में जितने भी मतलब अभी हाल ही में जैसे डिस्क्रिप्टिव का टॉपिक वगैरह है ना, ठीक है, करेंट इशू वगैरह पे, तो थोड़ा सा आपको कुछ सेलेक्टेड टॉपिक के ऊपर ना प्रैक्टिस भी कर लेना है, टाइप वगैरह करके एकदम फटाफट एकदम। कई लोगों को क्या होता है ना कि हाँ मतलब आता है लेकिन स्पीड ही नहीं रहता, कई लोगों का स्पीड रहता है, दिमाग में जल्दी जल्दी सोच ही नहीं पाता। इसीलिए मतलब डे वन से ही आपको सब कुछ का तैयारी करना चाहिए, क्योंकि हो पाता है वैसा ही बच्चा खाना, इंतज़ार तो सब करते हैं कि अरे एल आई सी आ रहा है, एल आई सी आ रहा है, एल आई सी आ रहा है, लेकिन होता उसी का है ना जो कि जिसका एकदम पूरा बेस जो रहता है ना एकदम ताबड़तोड़ वाला स्ट्रांग रहता है, तभी उनका मतलब क्लियर हो पाता है शुरू से लेके अंत तक एकदम, है ना। तो ये चीज़ हमेशा आपको ध्यान में रखना शुरू कर दीजिए, वेट एकदम नहीं करना, बहुत ही जल्द आ जाएगा। चलिए wish you all the best एकदम, सबका एकदम बल्ले बल्ले रहे एकदम, है ना।